हेलो दोस्तों, ek baar fir se aap sabhi का अपने चैनल creator Rahim में स्वागत है। दोस्तों, आज हम लोग nimbu aur haldi ke faydo के बारे में जानेंगे। आयुर्वेद में nimbu aur haldi का इस्तेमाल औषधि के रूप में किया जाता है। nimbu में विटामिन सी भरपूर होता है, जिससे यह शरीर के लिए बहुत फायदेमंद होता है। वहीं haldi में शरीर को रोग मुक्त रखने के गुण पाए जाते हैं, जिससे इन दोनों का महत्व बढ़ जाता है। तो चलिए nimbu aur haldi ke faydo के बारे में विस्तार से जानते हैं। उससे पहले आपने अभी तक हमारा चैनल creator Rahim को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए और घंटी का निशान दबा दीजिए। अब वीडियो शुरू करते हैं। नंबर एक, लीवर के लिए nimbu aur haldi के सेवन से हमारे पाचन तंत्र को बहुत फ़ायदा मिलता है। nimbu पानी को डिटॉक्स पेय के रूप में उपयोग किया जाता है, क्योंकि nimbu पानी लीवर से विषाक्त पदार्थों को बाहर निकालने और लीवर के कार्य में सुधार करने में मदद करता है। इसके लिए आप nimbu के रस में थोड़ा सा haldi और शहद मिलाकर पिए। इस मिश्रण से आपके लीवर को बहुत फ़ायदा मिलेगा। नंबर दो, त्वचा के लिए nimbu aur haldi दोनों ही आपकी त्वचा के लिए बहुत फ़ायदेमंद हो सकते हैं। nimbu का विटामिन सी स्वस्थ और चमकदार त्वचा को बढ़ावा दे सकता है। रोज़ाना nimbu के रस में haldi मिलाकर सेवन करने से त्वचा से जुड़ी समस्याओं से छुटकारा मिलता है। नंबर तीन, एंटीऑक्सीडेंट से भरपूर। nimbu aur haldi दोनों में एंटीऑक्सीडेंट भरपूर होते हैं, जो आपकी कोशिकाओं को मुक्त कणों से होने वाले नुकसान से बचाने में मदद कर सकते हैं। नंबर चार, हृदय के लिए nimbu aur haldi का सेवन हृदय के लिए बहुत फायदेमंद होता है। nimbu aur haldi उच्च रक्तचाप और कोलेस्ट्रॉल के स्तर को कम करने में मदद करके हृदय स्वास्थ्य को बढ़ावा देता है। नंबर पाँच, जोड़ों के दर्द के लिए haldi के सूजन रोधी गुण जोड़ों के दर्द या गठिया वाले व्यक्तियों के लिए सहायक हो सकते हैं। यह संभावित रूप से दर्द को कम कर सकता है और गतिशीलता में सुधार कर सकता है। नंबर छः, प्रतिरक्षा प्रणाली के लिए nimbu विटामिन सी का एक बड़ा स्रोत है, जो आपकी प्रतिरक्षा प्रणाली को बढ़ावा दे सकता है और आपके शरीर को संक्रमण से लड़ने में मदद कर सकता है। नंबर सात, वजन के लिए कुछ अध्ययनों से पता चला है कि nimbu aur haldi में मौजूद तत्व वजन घटाने और चयापचय में सहायता कर सकते हैं।